टेलीविजन नहीं देखते हैं। कंगना ने कहा दो हज़ार चौदह के बाद देश आजाद हुआ है। पता नहीं आप कौन से दुनिया में रहते हैं भाई साहब।
कंग, कंग,
कंगना योगी से प्रभावित है, दो चिलम उन्होंने भी मार लिया था, ठीक है। अब वो दिमाग गया उनका बंदा, इसके अलावा कोई बात नहीं।
उत्तर प्रदेश में क्रिमिनल सबसे ज्यादा हैं, जो कि रोज बीजेपी वाले ये कहते हैं इसको पकड़ लिया उसको पकड़ लिया। ये जातवाद के नाम पर सारा गेम खेल रहे हैं। ब्राह्मण को निकाल लेंगे, मुसलमान को निकाल लेंगे। अच्छा, यही दो क्रिमिनल है क्या पूरे उत्तर प्रदेश में?
सैतालीस
नहीं, योगी जी ने कहा कि हमारी हमें जो है उनकी फिल्म पसंद है, हम देखेंगे चुनाव के बाद।
जब दोनों साथ में गांजा पीते हैं तो नशेड़ियों को साथ पसंद होता है, ठीक है। दोनों लोग साथ में गांजा पीते हैं, फिल्म पसंद आएगी ना, दोनों साथ में बैठ के देखते हैं।
उत्तर प्रदेश में डबल इंजन की सरकार भी है भाई साहब, डबल इंजन की है कि नहीं है?
वो डबल इंजन आपस ही में लड़ रहे हैं, वो डबल इंजन आपस में लड़ रहे हैं, इसीलिए उत्तर प्रदेश आज बर्बाद हो रहा है, बदहाल हो रहा है।
आपस में लड़ रहे हैं, नहीं है। हम तो बीजेपी वालों से मेरा ये कहना है आपके चैनल के माध्यम से, प्रचारक हैं उनके, वो एक बार जनता के बीच चले जाएं। एक बार हमको जनता के बीच गांव में जाके एक बार पब्लिक के बीच।
कूटने का इरादा है क्या?
जब ये काम ही दलाली वाला करेंगे, जब ये दलाली करेंगे तो कूटे ही जाएंगे।
हमारा युवा बेरोजगार, पुलिस वाला रो रहा है, आंगनबाड़ी रो रही है। एक हमारे मोदी साहब की बड़ी बड़ी मूर्ति लगाया जाए कि चाय बेचने वाला इस देश को बेच के खत्म कर देगा।
भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि रोजगार इसी सरकार में मिला हो,
झूठ बोलते ही है ये सरकार, बेहा है ये, बदतमीज सरकार है ये। चाय बेचने का अगर काम मोदी बाबा आपने किया था तो कृपया करके पहले स्टेशन का नाम दर्ज करा दें।
लेकिन इतना आसान नहीं है योगी जी को हराना। योगी जी को हराना इतना आसान नहीं है, उनके साथ राष्ट्रवाद है।
चार आंख है क्या उनके पास?
झूठा वाद है, कोई वाद राष्ट्रवाद नहीं है, झूठा वाद है।
भ्रष्टाचार खत्म, योगी भी खत्म, योगी भी खत्म, राज चाहिए।
ये हिंदू खतरे में था, अब नहीं है।
अब ये बहुत बड़ी हिंदूवादी सरकार अगर ये बनती है, ये हमको ये बता दें कि कोविड में जो लोग मरे थे वो कौन लोग थे, जो महाराष्ट्र से उत्तर प्रदेश आए थे लॉकडाउन के अंदर जो मजदूर थे वो किस धर्म के थे, ये हमको बता दें कि वो जो मरने वाले बच्चे थे वो कौन थे, जो औरतें थी वो कौन थे, जो ट्रेनों से कट गई वो कौन थी, जो रोलर के अंदर जिनका दम घुट गया और मर गए वो लोग कौन थे, जिनको इंजेक्शन नहीं मिला, जिनको बेड नहीं मिला, जिनको दवाई नहीं मिली, वो लोग कौन थे?
हिंदू दो हजार चौदह के बाद के खतरे में आ जाए, चौदह तक के खतरे में नहीं था।
ये झूठे लोग हैं। सेंगर इनका विधायक एक एक लड़की का रेप करता है, उसके बाद उसके परिवार की हत्या करवाता है। ऐसे ये लोग हैं और ये लोग कहते हैं यहाँ बेटियां सेफ हैं। समाजवादी सरकार बनेगी, योगी आदित्यनाथ को बाकायदा पेंशन का इनका इंतजाम किया जाएगा। ये साधु संत अपने मठ में रहें, प्रदेश को बर्बाद ना करें।
अब किल हमारे अखिलेश आएंगे और योगी मोदी यहाँ चने चाय लगाएंगे, चने चाय।
लगाएंगे अच्छा है।
नेता इक्कम नेता, नेता दुना दगाबाज, नेता तिया तिगड़म बास, नेता चक्कू चार सौ बीस, नेता पंजाब पुलिस दलाल, नेता चक्का छेल छबीला, नेता सत्य सत्ताधारी, नेता अट्टे अकड़म बास, नेता नवा नमक हराम, नेता दाम सत्यानाश बीजेपी वाले नेताओं के लिए।
हाँ, नेता एकदम नेता। हमारे खास प्रोग्राम जनता कहिन में आपका स्वागत है। मेरा नाम Mohd Zaif है, देख रहे हैं आप चौबीस तक न्यूज।
जहां पर मैं मौजूद हूं ये लखनऊ का मशहूर घंटा घर है। सबसे पहले तो हम आपके पास आना चाहेंगे। मानते हैं सरकार में बीजेपी आ रही है,
अगर उनके पास कुछ उपलब्धि होती, कहने के लिए कुछ होता तब ना वो इसके लिए आते। आज उनके पास कुछ कहने के लिए तो सरकार में कहाँ से वो आ जाएंगे? सिर्फ और सिर्फ नफरत की बात वो कर रहे हैं, सरकार में तो आने की दूर की बात है। उत्तर प्रदेश में
आपके पास आएंगे, हम आपके पास आएंगे, उससे पहले आपसे भी बात कर लेते हैं। आप क्या सोच रही हैं इस वक्त उत्तर प्रदेश की सियासत को लेकर, जिस तरीके से Samajwadi, B J P, Congress, Baspa, All India Majlis Ittehadul Muslimeen, ये सारी पार्टियां अपनी अपनी ताकतें झोंक रही हैं, आप क्या सोच रहे हैं कि इस सरकार में कितना विकास हुआ? सबसे पहले विकास से शुरुआत करते हैं।
विकास हुआ है, कागजों में हुआ है, जमीनी स्तर पे कभी विकास नहीं हुआ है इस उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश में क्रिमिनल सबसे ज़्यादा हैं, जो कि रोज़ बीजेपी वाले ये कहते हैं इसको पकड़ लिया उसको पकड़ लिया। अगर आप ये देखें कि क्रिमिनल सच में कितने ज़्यादा हैं तो आज भी एक भी क्रिमिनल जेल नहीं गया सर। ये जातवाद के नाम पर सारा गेम खेल रहे हैं। ब्राह्मण को निकाल लेंगे, मुसलमान को निकाल लेंगे। अच्छा, यही दो क्रिमिनल हैं क्या पूरे उत्तर प्रदेश में? ये जो और ठाकुर हैं, जो आ, सिंह साहब हैं, वो क्रिमिनलिटी उनकी उनकी कहाँ से आती है? वो क्यों नहीं इस मुद्दे पे बात करते? इस मुद्दे पे कभी वो बात नहीं करते हैं। दूसरी, समाज के लिए उन्होंने किया क्या आज तक? हमारा युवा बेरोजगार, पुलिस वाला रो रहा है, आंगनबाड़ी रो रही है। समाज में हमारे युवाओं से अगर आप बात करें, पढ़ी लिखी जनता, एल एल बी और M A M L B किया हुआ बच्चा हमारा पाँच सौ रुपये उसके जेब में नहीं है सर।
कोरोना सेकंड वेव आई, लोगों को ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिला, लोग तड़प के मर गए।
अरे लेकिन भैया यार तुम ऐसी बात कर रहे हो, देखो बीजेपी के लोग कह रहे हैं ऑक्सीजन से मौतें हुई नहीं उत्तर प्रदेश के अंदर, आप क्या कह रहे हैं?
बिल्कुल सर, बीजेपी बीजेपी वाले बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि वो खुद अपने ही उनके नहीं बचे हैं।
अच्छा बैठा है।
आप हम तो बीजेपी वालों से मेरा ये कहना है आपके चैनल के माध्यम से, उनके जो विधानसभा टिकट जिनका हुआ है और या जो प्रचार प्रचारक हैं उनके, वो एक बार जनता के बीच चले जाएं।
हाँ,
एक बार हमको जनता के बीच गांव में जाके एक बार पब्लिक के बीच।
कूटने का इरादा है क्या?
आपको कैसे पता? आपको कैसे पता? कैसे पता आपको फूटेंगे वो?
आपके पास नौकरी नहीं है क्या?
बिल्कुल नहीं है। या तो
आपके पास?
हम एम ए लखनऊ यूनिवर्सिटी से हमने एम ए किया और इस समय हम एल एल बी कर रहे हैं वकालत सिया पी जी कॉलेज कैंपस लखनऊ विश्वविद्यालय से। हमें तो छोड़िए, हमारे साथ के जितने क्लासमेट, मोदी जी की तरह हमने पढ़ाई नहीं करी जो क्लासमेट ही ना हो, हमारे साथ जितने भी क्लासमेट हैं, हम तीन कॉलेज में पढ़े, कोई सब बेरोजगार हैं।
मोदी जी की तरह मतलब क्या मतलब, ये क्या मतलब है? ये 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 क्या छेड़ दिया आपने?
मतलब ये
तालियां बज गई, देखिए महिलाओं ने आपके लिए ताली बजा दिया, मतलब आपने मोदी पर जाके सियासत रोक दिया भाई, ये क्या मतलब है?
मतलब ये है कि हम पढ़े हैं। अब अभी मैम हमसे पूछ लें, आप एल एल बी कर रहे हैं, सही बताइए आपने उसी ईयर में आपने एम ए किया था, तो हमारे क्लास में हम अकेले तो क्लास में नहीं बैठे होंगे, कॉलेज तो हमारी, अरे हम कह रहे दो चार पांच लोग होंगे, हम बता देंगे वो कहाँ है।
हाँ हाँ, जाहिर सी बात दस पांच लोग पढ़े होंगे साथ में।
मोदी जी का कोई क्लासमेट नहीं, चाय बेची कोई पीने वाला नहीं, कोई खरीदने वाला नहीं, तो उनकी तरह हमने नहीं किया।
गुलामी नहीं
हमने जो हमने जो
क्या कह रही है, क्या कह रही है?
वो चाय बेचने का अगर काम मोदी बाबा आपने किया था तो कृपया करके पहले स्टेशन का नाम दर्ज करा दें, बता दें। और आप तो मीडिया वाले हैं, आपको बता देना, हमें बता नहीं सकते। मीडिया वाले तो ये देख लेते हैं कि ऐश्वर्या राय कहाँ जा रही है, ऐश्वर्या राय कितने दिन की प्रेग्नेंट है। तो भाई मोदी बाबा, मोदी बाबा का प्रेगनेंसी जहाँ उसने चाय बना के बेचा है मेरे प्राइम मिनिस्टर ने, गौरवान्वित किया जाए और उस स्थान पर सम्मान दिया जाए और उस रेलवे स्टेशन को साज धाज रूप रखा के एक हमारे मोदी साहब की बड़ी बड़ी मूर्ति लगाया जाए कि चाय बेचने वाला इस देश को बेच के खत्म कर देगा।
अरे लेकिन मैम आप देखिए, ये उत्तर प्रदेश का चुनाव होना है, केंद्र का चुनाव नहीं होना है। आप मोदी जी की खिंचाई करने लगे।
सर सर अच्छा सर एक मिनट एक मिनट, कलकत्ता कलकत्ता में जब चुनाव हो रहा था, कलकत्ता में ममता दीदी के खिलाफ कितने सांसद उत्तर प्रदेश से गए थे? Question mark.
हाँ।
पूरे दिल्ली का सांसद जाता है, पूरे दिल्ली का सांसद जाता है, पूरे उत्तर प्रदेश का सांसद जाता है, विधायक जाता है और और रहता है वहाँ दो महीने। ममता दीदी को हराने के लिए जोड़ से ऊपर से नीचे तक जोड़ लगा दिया जाता है। भाई ये चुनाव इनका ऐसे नहीं होता, इनका चुनाव ऐसे होता है। उत्तर प्रदेश का चुनाव होगा, जितने मंत्रिमंडल होंगे बीजेपी के सब आके उत्तर प्रदेश में जालसाजी दिखाएंगे।
अच्छा, लेकिन इतना आसान नहीं है योगी जी को हराना। योगी जी को हराना इतना आसान नहीं है।
क्यों भाई, चार आंखें क्या उनके पास?
उनके साथ राष्ट्रवाद है, राष्ट्रवाद है, राष्ट्रवाद है कि नहीं?
वो चार आंखें हैं। अच्छा ए, एक मिनट
झूठा वाद है, कोई वाद राष्ट्रवाद नहीं है, झूठा वाद है। वो योगी जी बता दें कि अपने
यूपी के अंदर देखिए, पहले हिंदू खतरे में था, हिंदू खतरे में था, आज क्या है?
हाँ, नहीं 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 नहीं
आज कास्टवाद है, आज
नहीं नहीं नहीं
पहले राष्ट्रवाद
सिर्फ ठाकुरों का कास्टवाद था, पहले राष्ट्रवाद था। योगी जी के आने पर कास्टवाद हो गया। आज हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ मुसलमान।
पहले हिंदू खतरे में था, अब नहीं है। और जितने गुंडे माफिया थे सब जेल में चले गए, जेल में गए कि नहीं गए?
जितने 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 हम ये बहुत बड़ी हिंदूवादी सरकार अगर ये बनती है, ये हमको ये बता दें कि कोविड में जो लोग मरे थे वो कौन लोग थे, जो महाराष्ट्र से उत्तर प्रदेश आए थे लॉकडाउन के अंदर जो मजदूर थे वो किस धर्म के थे, ये हमको बता दें कि वो जो मरने वाले बच्चे थे वो कौन थे, जो औरतें थी वो कौन थे, जो ट्रेनों से कट गई वो कौन थी, जो रोलर के अंदर जिनका दम घुट गया और मर गए वो लोग कौन थे, जिनको इंजेक्शन नहीं मिला, जिनको बेड नहीं मिला, जिनको दवाई नहीं मिली, वो लोग कौन थे?
हिंदू दो हज़ार चौदह के बाद के खतरे में आया, चौदह तक के खतरे में नहीं था।
ये झूठे लोग हैं। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के अंदर ठाकुरवाद है और ठाकुरवाद अपनी चरम सीमा पे है। ठाकुरवाद इतना बड़ा, इतना ज्यादा ठाकुरवाद।
तो किसकी सरकार में वाद नहीं था, हमें बताइए। समाजवादी में क्या यादव वाद नहीं था क्या? बताइए मैम, यादववाद था कि नहीं था?
सर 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 यादववाद था और है, मैं मना नहीं कर रही हूँ उसे, लेकिन अखिलेश जी ने काम किया है, इसको नहीं काट सकते हैं आप। और और कांग्रेस के भी काल में कांग्रेस ने विकास किया। आज आप अगर एम्स देख रहे हैं, कांग्रेस की देन है। सत्तर साल का काम आज भुनाया जा रहा है मोदी सरकार के अंदर।
आप टेलीविजन नहीं देखते हैं? कंगना ने कहा दो हज़ार चौदह के बाद देश आजाद हुआ है, पता नहीं आप कौन से दुनिया में रहते हैं भाई साहब।
कंग, कंग,
कंगना योगी से प्रभावित है, दो चिलम उन्होंने भी मार लिया था, ठीक है, अब वो दिमाग गया उनका बनना, इसके अलावा कोई बात नहीं। उनसे हम कहेंगे चिलम छोड़िए तो आपको हकीकत नजर आएगी। अभी आप चिलम के नशे में हैं, ठीक है। आजादी उन्नीस सौ सैंतालीस में
नहीं, योगी जी ने कहा कि हमारी हमें जो है उनकी फिल्म पसंद है, हम देखेंगे चुनाव के बाद।
जब दोनों साथ में गांजा पीते हैं तो नशेड़ियों को साथ पसंद होता है, ठीक है। दोनों लोग साथ में गांजा पीते हैं, फिल्म पसंद आएगी ना, दोनों साथ में बैठ के देखते हैं तो उसमें कोई दो राय नहीं है। हम ये पूछ रहे हैं कि भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे किसने बनाया, एशिया का सबसे बड़ा पार्क जनेश्वर पार्क किसने बनाया, एच सी एल किसने दिया लखनऊ को, रिवर फ्रंट किसने दिया लखनऊ को।
क्या कह रहे हो, क्या कह रहे हो?
देखिए, एक बार बात चली, एक जुमला चला था, हाँ, कि सत्तर सालों में इन्होंने बनाया क्या, पीछे से आवाज आई मत बचाइए मत बताइए, नहीं तो ये भी बेच डालेंगे।
हाँ हाँ
ये
हाँ, तो आप बताइए नहीं, आप बताइए नहीं, गजब, पीछे लो फटाक से, बताइए नहीं, इनका कहने का मतलब है गिनाएंगे नहीं तो अखिलेश कैसे आएंगे?
तो ये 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 देखिए, मैं अभी भी कह रहा हूँ, मैं अभी भी
अब आएंगे नहीं तो बेचेंगे क्या? अब आएंगे नहीं बाईस में बीजेपी वाले तो बेचेंगे क्या? तभी आप
कर देंगे उनको, चिंता मत करिए।
क्या कह रहे हैं?
अब हम लोग किसी को नहीं बेचने देंगे। और महिला को खास करके, महिला जागृत हो चुकी है उत्तर प्रदेश की, खासकर मेरे जैसी विधायक अगर निकल के आती है तो मैं आपको ये वादा कर रही हूँ, ये जितने रेप महिलाओं के करते फिर रहे हैं या जितने इलेक्शन पे चीर हरण कर रहे थे, अखिलेश जी के पार्टी की महिला थी जो बाद में कांग्रेस ज्वाइन करी है, उसका चीर हरण किया गया ना, क्योंकि वो चुनाव लड़ना चाहती थी। मुझे ये बताएं योगी राज में कि ये अपनी बहन बेटियों का चीर हरण क्यों नहीं करते, क्यों वो सेफ हैं?
अरे लेकिन सोशल मीडिया पे कई दिन से एक चीज वायरल हो रहा है मैम, सोशल मीडिया पर एक फोटो वायरल हो रही है और उसमें लिखा हुआ है कि बेटियां जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी में सुरक्षित हैं, इसीलिए स्वामी प्रसाद मौर्य जो है अपनी बेटी को भारतीय जनता पार्टी में छोड़ के गए, सुन लीजिए, छोड़ के गए, और अपर्णा यादव जो है वो भी पहुंच गई।
देखिए, कठुआ के अंदर नौ साल की बच्ची के साथ में रेप करते हैं ये लोग, उसके बाद उसके समर्थन में तिरंगा यात्रा निकालते हैं। ऐसे बेशर्म और निर्लज्ज लोग हैं ये लोग। सेंगर इनका विधायक एक एक लड़की का रेप करता है, उसके बाद उसके परिवार की हत्या करवाता है। ऐसे ये लोग हैं और ये लोग कहते हैं यहाँ बेटियां सेफ हैं। अभी अभी आप देखिए कि संघ का एक कार्यकर्ता का वो पूरा वीडियो वायरल हुआ, कैसे ये अपनी नेत्रियों के साथ में क्या क्या करते हैं, किस तरह गुलछल्ले उड़ाते हैं, वो सब ने देखा, वो पूरी वीडियो फुटेज सबके सामने है। तो ये बात तो आप ना ही कीजिए कि बेटियाँ कहाँ सुरक्षित हैं। अगर
और आपके ऊपर भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क मैं कहने जा रही हूँ।
मेरे ऊपर क्या है, मेरे ऊपर क्यों कर रहे हैं भाई?
आप मुझे ये बताइए,
हमने क्या गलत कह दिया? हमने तो सच्चाई दिखाया, देखिए इधर सच्चाई दिखाया जा रहा है।
आपके ऊपर तीन आरोप हैं जी।
हमारे ऊपर तीन आरोप। हाँ बताइए।
आरोप ये है कि मीडिया ने किसको किसको सबसे ज्यादा प्रभावित किया?
देखिए सब बोलिएगा लेकिन ईमानदार मत बोलिएगा, ईमानदार मत बोलिएगा।
नहीं, आप आ, आ, आप आप तो सबसे ईमानदार आदमी है मोदी के, मोदी बाबा के सबसे ईमानदार आदमी अगर पूरे देश में कोई है तो वो मीडिया बंधु लोग हैं।
जिसमें से कश्यप मैडम सबसे ज्यादा उनकी तरफदारी करती हैं, सबसे ज्यादा तरफदारी करे आ, वो जो आ, हाँ, अंजना ओम मोदी, अंजना ओम मोदी को तो उन्होंने खरीद ही रखा है, मुझे लगता है परमानेंट पाल रखा है या जो भी है।
पाल रखा है,
क्या क्या बोल रहे हो भैया तुम?
नहीं नहीं, जो सच्चाई ना बोले, आप भी तो दिखा रहे हैं सच्चाई।
यार क्या बोल रहे हो भाई?
आप में आप में इतना दम है, आप में इतना दम है कि आप जीरो आप जीरो ग्राउंड से आप आम पब्लिक को दिखा रहे हैं और सच्चाई दिखा रहे हैं। मीडिया में यह दम नहीं बचा है।
जिसको कूटोगे वो काहे दिखाई देंगे भैया जनता के बीच में? हमारे नहीं समझ में आ रहा है भाई, जिसको कूटोगे वो काहे आएगा?
बस आगे ना।
एकदम सही। जब जब ये काम ही दलाली वाला करेंगे, जब ये दलाली करेंगे तो कूटे ही जाएंगे। अब आप देखिए, मैंने अभी बताया था ना कि कंगना जो है चिलम साथ में पीती है, यही हाल साथ में रहते रहते ये हुआ कि एक टीवी का पत्रकार था जो आया था झूमता हुआ, एक आया था झूम, ये साथ का असर है, ये साथ का असर है। चौरसिया जी साथ में दो कस ज्यादा लगा लिए वो भी, और वो झूमते हुए शाम को आए।
टेबलेट योगी की सरकार में भ्रष्टाचार खत्म है, अब नहीं रहा है।
क्यों नहीं मिल रहा है? क्यों नहीं मिल रहा है? क्यों नहीं मिल रहा है राशन? राशन क्यों नहीं मिल रहा है?
अरे तो योगी जी कह रहे भ्रष्टाचार खत्म हो गया है, चुटकी बजा के भैया।
योगी योगी जी योगी जी
नहीं नहीं, राशन कसम नहीं हुआ है। घूसखोरों को पकड़िए।
जैसे भ्रष्टाचार खत्म हुआ, योगी जी भी इस साल खत्म, भ्रष्टाचार खत्म, योगी भी खत्म, योगी भी खत्म, राज चाहिए,
जैसे भ्रष्टाचार खत्म वैसे, लेकिन योगी जी योगी जी नहीं खत्म होने वाले, गोरखपुर में रहेंगे भैया,
योगी भी खत्म।
गोरखपुर वाले नकार दिए हैं भैया।
गोरखपुर में रहेंगे
अरे अरे हम लोग तो कह रहे हैं कि वो अपना जो वेशभूषा पहने हैं उसी में कंटिन्यू रहे, उसी में कंटिन्यू रहे, वो उसी में अच्छे दिखते हैं।
गोरखपुर में नहीं हारने वाले।
योगी योगी जी की घर वापसी,
समाजवादी सरकार बनेगी, समाजवादी सरकार बनेगी। योगी आदित्यनाथ को बाकायदा पेंशन का इनका इंतजाम किया जाएगा। ये साधु संत अपने मठ में रहें, प्रदेश को बर्बाद ना करें। इसके लिए इनको पैसा भी दिया जाएगा महीनवारी कि अपने घर में अपने मठ में बैठो,
घर वापसी योगी जी, योगी योगी जी की
एक चीज कहना चाहूंगी, योगी जी धीरे धीरे काम तेरा धीरे धीरे,
योगी जी धीरे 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 धीरे।
योगी जी धीरे
हाँ बाबू क्या कह रहे हो? जबरदस्त
अब किल अब किल हमारे अखिलेश आएंगे और योगी मोदी यहाँ चने चाय लगाएंगे, चने चाय।
लगाएंगे अच्छा है। हाँ भैया आ जाओ इधर, शुरू कर दो, शुरू हो जाओ, शुरू हो जाओ भाई, थोड़ा दो मिनट, दो मिनट भैया।
लेकिन
भैया क्या हुआ, क्या हुआ?
हटाओ, चलो भीड़ कहाँ लगा?
अरे रुक जाओ भैया, अरे हमको कर लेने दो।
क्या रुक जाए? अरे तुम करो, इनको कहाँ इतनी भीड़ इकट्ठा किया?
अरे भैया वो हट जाएंगे, हट जाएंगे। हाँ बोलो, पहाड़ा सुनाओ यार तुम, इनको कहने दो।
नहीं, क्या हुआ इनको, क्या हुआ इनको, क्या हुआ?
अरे छोड़ो, पहाड़ा सुनाओ।
सुना तुम सुना।
अरे पहाड़ा सुनाओ यार।
नेता एकम नेता, नेता दुना दगा बस, नेता तिया तिगड़म बस, नेता चक्कू चार सौ बीस, नेता पंजाब पुलिस दलाल, नेता चक्का छेल छबीला।
हाँ नेता एकदम नेता, हाँ हाँ हाँ
नेता सत्य सत्ताधारी, नेता अट्टे अकड़मबाज, नेता नवा नमक हराम, नेता दान सत्यानाश बीजेपी वाले नेताओं के लिए।
बस यहीं पर यह डिबेट रोकता हूं, क्योंकि कुछ लोग जो है वो बीच में घुस के रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन भैया उत्तर प्रदेश के अंदर हमारी टीम नहीं रुकने वाली है। सच्चाई के साथ हम आपको दिखाएंगे। जुड़े रहिए चौबीस तक के साथ। कैमरामैन चांद के साथ मैं Mohd Zaif, लखनऊ।